नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही। आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज व्रत स्पेशल दो ऐसी रेसिपी लेकर के आई हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। बहुत ही हल्की फुल्की ये रेसिपी है और बहुत ही कम तेल घी से बनी हुई है। इसे अगर आप अपने किचन में एक बार बना लेंगी व्रत में तो बार बार इसको बनाना पसंद करेंगी बिना व्रत के भी। और इसके लिए एक हम स्पेशल चटनी तैयार करेंगे जो आपने चटनी कभी नहीं खाई होगी। इसे एक बार अपने किचन में बना लेंगी तो इस चटनी को आप बार बार बनाना पसंद करेंगी, इतना ज़्यादा आपको पसंद आएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा प्लीज़, और वीडियो को अपने दोस्तों और मित्रों में शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए हम साबूदाना लेंगे, एक कप दो कप आप जितना बनाना चाहती हैं उतना ले सकती हैं। जब भी आप साबूदाना भिगोने जाती हैं तो साबूदाने को जैसे चावल धुलते हैं, कई पानी धुलिएगा तब भिगोइएगा, क्योंकि जो साबूदाने में गंदगी है वो निकल जाए। तो यहाँ पे इसको भिगोने के लिए जल्दी फूल जाए तो क्या करेंगी, गुनगुना पानी से भिगो दीजिएगा तो एक घंटे में ही फूल जाएगा। तो यहाँ पे इसको बनाने के लिए हम लेंगे मिक्सर जार और मिक्सर जार में हम लेंगे मूंगफली भुनी हुई। तो यहाँ पे आप कच्ची मूंगफली भी ले सकती हैं और मैं मखाना डाल रही हूँ। तो आप देखिए मखाना नहीं डालना पसंद करती हैं या नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे हम ले रहे हैं नारियल की मलाई, तो आप यहाँ पे फ्रेश नारियल ले सकते हैं कच्चा। और यहाँ पे मिर्ची ले रही हूँ, मिर्ची नहीं खाते तो स्किप कर देना। बिना व्रत के बना रहे हो तो यहाँ पे लहसुन भी डाल सकते हो, अदरक भी डाल देना, लेकिन अदरक मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। साबूदाना हमारा अच्छे से फूल गया है तो अब हम इसमें साबूदाने को भी डाल देंगे। तो यहाँ पे एक बार में तो नहीं पीसा था क्योंकि ज़्यादा था, तो पीसते वक्त इन बातों का ख्याल रखना है कि इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि हमारी नारियल में भी पानी है और साबूदाने में भी पानी है, तो पानी बिल्कुल नहीं डालना। इसको बहुत पतला नहीं बनाना है और इसको हमें बहुत गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये देखिए पिस गए हैं अच्छे से। और ध्यान दीजिएगा, मैंने कैमरा ऑन किया था बट हुआ नहीं था। इसमें हमने सिंघाड़े का आटा चार चम्मच डाला था। आप सिंघाड़े का आटा या रागी का आटा या सामा का, सामा के चावल का आटा भी डाल सकते हो, तो ज़रूर डालना, नहीं तो आपकी रेसिपी अच्छे से नहीं बनेगी। सॉरी उसके लिए जो कैमरा ऑन नहीं हुआ, मुझे लगा कि कैमरा ऑन है लेकिन नहीं हुआ था जब मैं इसमें सिंघाड़े का आटा डाल रही थी। तो अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे। देखिए इस तरह से होना चाहिए, न ज़्यादा पतला है न ज़्यादा गाढ़ा है। इसमें दरदरी कुटी हुई भुनी हुई मूंगफली डालेंगे, इससे बहुत अच्छा लगता है। जब आप इस नाश्ते को खाएंगी तो मूंगफली आती है मुंह में खाने खाते वक्त तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे हम डालेंगे सेंधा नमक। नमक नहीं खाते तो स्किप कर देना, व्रत में सेंधा नमक हम लोग खाते हैं इसलिए डाला है। और यहाँ पे थोड़ा सा एक चम्मच बचा लिया था साबूदाना खड़ा, जो भिगो के रखा था वही है, तो वो डाल देंगे। इससे दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है हमारी रेसिपी।
स्किप करना चाहें तो कर सकते हो। अब लेंगे मिक्सर जार और इसमें एक स्पेशल चटनी तैयार करेंगे। ये चटनी अगर आप अपने किचन में एक बार बना लोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। आप बार बार हर रोज़ इसे बनाओगे। गर्मी के दिनों के लिए ये चटनी बहुत ही अच्छी है, हल्की है और मतलब ठंडक देती है बहुत ज़्यादा शरीर को, बहुत अच्छी है। तो इसमें खीरा लिया है, आप ककड़ी ले सकते हो, नारियल की मलाई ले रही हूँ, आप यहाँ पे फ्रेश कच्चा नारियल ले सकती हैं, मिर्ची डाल रही हूँ। यहाँ पे आप अदरक भी ले सकते हो, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं लिया जैसे कि मैंने बताया। और यहाँ पे लहसुन डालना, लेकिन बिना व्रत के बनाना, तो व्रत में लहसुन प्याज नहीं खाते तो इसलिए नहीं डाला है। और इसके बाद ये देखिए हमारी चटनी, और बहुत ज़्यादा इसको एकदम बारीक नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है तभी बहुत अच्छी लगेगी। एकदम क्रीम जैसी मत पीस देना, नहीं तो नहीं अच्छी लगेगी। तो छोटी छोटी चीज़ें आप स्किप करके वीडियो देखते हो तो छूट जाएगी आपसे, फिर आपकी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसके लिए एक स्पेशल तड़का भी तैयार करेंगे। हमने इसमें कोई दही नहीं डाली है, नींबू नहीं डाली है, मुझे ऐसी ही मीठी वाली चटनी पसंद है। यहाँ पे आप नींबू ज़रा सा डाल सकती हैं खटास के लिए, खट्टा पसंद है तो, और या तो एक दो चम्मच दही भी डाल सकती हैं, उसका टेस्ट लेकिन अलग हो जाएगा। इस चटनी का टेस्ट ही अलग है, ये अपने आप में बहुत ही अच्छी लगती है। तो बिना दही बिना नींबू के इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे हम इसके लिए तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पे राई डाला है, और राई जब चटकने लगती है, काली राई या तो पीली राई जो भी ले सकती हैं, मेरे पास ना पीली वाली है तो पीली वाली ली है। यहाँ पे जीरा डाला है, रेड मिर्ची डाली हूँ ताकि चटनी में थोड़ा सा रेड रेड कलर आ जाए, अच्छा दिखने लगे। लेकिन स्किप करना चाहें तो आप कर सकती हैं। लेकिन हाँ, करी पत्ता मैंने डाला है, करी पत्ता आप ज़रूर डालिएगा। और यहाँ पे एक चम्मच उड़द की दाल धुली हुई डाला था मैंने, बहुत ही स्पेशल चटनी बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे इसे हम तड़का लगा लेंगे। सच में ये चटनी ना इतनी अच्छी लगती है, हमको बहुत ज़्यादा पसंद है, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और खीरे ककड़ी जो होता है आजकल, खीरा ककड़ी ना तो मिल रहा है, तो ऐसे ही ठेले पे बहुत ज़्यादा दिख जा रहे हैं। तो जब भी आप लाती हैं तो इस चटनी को ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पे अब हम चलिए अपने पराठे बना लेते हैं, जो चीज़ें हमने पीस के रखी हुई थी, मखाने, नारियल और मूंगफली, साबूदाने को। तो यहाँ पे देसी घी लिया है, आप चाहें तो व्रत में बना रही हैं तो देसी घी से ही बनाएंगे, बिना व्रत के बना रही हैं तो तेल से भी इसे बना सकती हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता है और आप इसको लोहे के तवे पे भी बना सकती हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा, इसमें आटा ज़रूर मिलाइएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ। तो इसमें आटा ज़रूर मिलाना है, चाहे तो सिंघाड़े का आटा, चाहे तो रागी का आटा, चाहे तो आप इसमें समा के चावल का आटा। अब इसको, इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा जो साबूदाना मैंने भिगोया था वो बचा था, बचा के मतलब रखा ही था ताकि ये दिखने में बहुत सुंदर लगता है, इस तरह से डाल देंगे। और यहाँ पे इसमें ना अपने मनपसंद की सब्ज़ी भी डाल सकते हो घोल में, थोड़ा सा फ्राई कर लेना उन सब्ज़ी को, डाल देना। मेरे पास सब्ज़ियाँ नहीं थी तो मैं नहीं डाली हूँ। और इसमें आलू भी डाल सकते हो, कद्दूकस करके बॉयल आलू भी डाल सकते हो, या तो कच्चे आलू को भी कद्दूकस कर लो तो ये सिकते वक्त ये सिक जाएगी। तो आपको आलू खाना है, आप आलू खाते हो तो इसमें डाल सकते हो। सब्जियाँ भी जैसे मैंने बताया कि जो मनपसंद सब्जियाँ हैं उसको कट कर लो, थोड़े से हल्के से सिक लो, बारीक कट करके मिला सकते हो इस घोल में। तो मेरे पास नहीं था, मैंने सिंपल इसको बनाया है, बहुत ही अच्छी लगती है। कुरकुरा एकदम सेक लेंगे इसको गैस स्लो स्लो करके, और इस चटनी के साथ जब आप खाएंगे तो आपको सच में बहुत ज़्यादा हल्का और फुल्का बिना कम तेल घी से बना हुआ ये रेसिपी अपने आप में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। Thank you.